बेस्ट लेक्टप एंजियमिंग स्टुरेंट्स के लिए तो बही अगर आप एंजियमिरिंग करते हो एंड इन 2021 में आपको लेक्टप शुर्चर कर रहे हो एंड बही अगर आपका बज़ेट चालिस उदार है यह वीडियो श्पैशली मैं आपके लिए करूं ठीक है मैं बह मिलेगी मिलेगी प्लस आपको इंटिगेटरी ग्राफिक कार मिलेगा एंड कई लैप्टप मैं ऐसे भी बताऊंगा जिसमें आपको टूजीपी ग्राफिक कार भी मिनिम्यम देखनी को मिल जाएगा तो वीडियो के साथ बने देना स्केप ओड नमत करना बात करते हैं नंब इस लैप्टॉप की और जाने आप जा सकते हो इसकर डिस्पेऴ क्वंटी बहुत सजी इसका रैकपैड बहुत wine ऑपको हें अगरी टेयर मिल जाती है मंई नोटेऊं की मैं में ब्लस तो थोड़ा से बीप निया पको बता देता हूं उच्ट weaponsu एंटिक लिए डिस्पेय प्रसाइसर की बातों को आई-फाइब 10 जमरेशन के साथ मिलता है स्टोरेज की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जागी प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती है आपको 65W का fast charger देखने को मिल जाता है प्राइस की बात करूं आपको 41,000 के बड़र में MI notebook fording देखने को मिल जाएगा तो यहार मिल specification तो मैंने आपको बता दिये MI notebook fording के अभी मैं आपको ये भी बता देता हूं इसको number 5 पर रखने का सिर्फ ये reason है कि आपको 8GB RAM जार जो upgrade करने का option नहीं मिलता है अगर आप like coding करते हो, programming करते हो, engineering student हो, अगर आपने like कोई भी heavy software भी यूज़ करना है आप इस laptop पे normally easily कर सोगे लेकिन मैंने आपको minus part भी बता दिया और कोई भी इसका minus part नहीं है इसका battery backup बहुत जाला सही है आपको 10 hours का battery backup प्रवाइड कर देता जी laptop जो मैं आगे laptop मुझे HP का laptop चाहिए, मुझे Dell का ही laptop चाहिए, अगर आप भी उनमें से आते हो, आप जा सकते हो HP 14 की और अगर इसके specification की बात करूँ, laptop बहुत अगड़ा, ये दो colors में देखनी को मिलता है, लेकिन black color में मुझे जादा suit करता है, अगर आप ने जाना है तो black color आप भी try कर ले Late Test Processor अगर आप में कोई heavy software यूज करना आप कर सकते हो, आपको 8GB RAM मिल जाते है, जो कि आप upgrade कर सकते हो 16GB तक, जो कि इसका plus point आ जाता है, मैं main specification की बात करी लेता हूँ, आप से deeply बात करी लेते हैं, तो display की बात करूँ, आपको 40 inch full HD display मिल जाते हैं, जो कि 16 refresh rate के साथ आते हैं, प्रोसेसर की बातों को i3 10th generation के साथ भी मिल जागा, आपको 11th generation के साथ भी मिल जागा, storage की बात करूँ, आपको 8GB RAM मिल जाते हैं, प्लस upgrade आप कर सकते हो 16GB तक प्लस आपको 256GB SSD देखने को मिल जाते हैं, ग्राफिक कार की बात करूँ, आपको integrated graphic card मिल जाते हैं, उप्रेणी स 14 देखने को मिल जाएगा, तो your main specification मैंने आपको बता दिया, HP 14, इसमें आपको i3 देखने को मिल जाएगा, 10th generation के साथ भी मिल जाएगा, 11th generation के साथ भी मिल जाएगा, अगर आप 11th generation के आपके लिए best deal हो सकते हैं, मैंने link provide किया हूँ, अगर आप HP का ही laptop लेना जाते हो, आप आपके लिए perfect deal हो सकते है, HP 14, अभी आगे बात करते हैं, number 3 की, number 3 की बात करो, लेकिन number 3 की बात करने से पहले मैं आपको कहा देना जाता हूँ, फिर से repeat कर देना जाता हूँ, बही मैं जो भी आपको laptop बता रहा हूँ, for students के लिए अगर आप engineering करते हो, उसके बाद coding करते हो, programming करते हो, photo editing करते हो, video editing करना चाते हो, 1080p पर end अगर आपने normal setting पर gaming करने है, आप इन laptop पर कर सकते हो, बस मैं आपको इतना फिर से कहा देना चाते हूँ, जितनी भी आपको RAM मिलते है, सभी मैं आपको 8GB RAM मिलेगी, लेकिन आप अगर upgrade कर सकते हो, आपने कर लेना है, जो कि आपक यूज करना होगा, वो normally smoothly चल जाएगा, ठीक है, आप आगे बात करते है, नमबो 3 की, नमबो 3 पर यार मैंने रखी है, Lenovo Ideapad Slim 3 Ico, अगर इस laptop की बात को आपको बहुत कसंद आने वाला, अगर आपका budget 40,000 से भी कम है, ये laptop आपको 37,000 के budget में मिल जाता है, प्लस आपको इसक आपका प्राइज हो जाता है, 35,000, प्लस अगर आप SBI चार यूज कर लेगा, आपको 5% या 10% आफ पी देखने को मिल जाता है, अगर आप उसको यूज कर लोगे, आपका 5,000 और भी लेस हो जागा, तो इस laptop का प्राइज आपको 30,000, मतलब 30,000 के बिदर में आपको ये laptop दे दूर करना, लिनोव वो आईडिया पैट स्लें 3, आई को मैंने लिंक प्रवाइड किया, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जागा, अभी बात करते हैं, डिस्प्ले की तो 15.60 आपको फुल एस्टी प्लस दिस्प्ले मिल जागे, जो की 16 रिफ्रेशर के स साथ आते है, प्रसेसर की बात करो, आपको आईरी 10th generation के साथ में मिल जाएगा, 11th generation के साथ में मिल जागा, अगर आप 11th generation लोगे उसका प्राइज आपको 40,000 के बेजर में मिल जाना उसका आपको 37,000 के बजर में मिले जाते हैं, अपको 12Gb तक कर सकते हैं, प्रस आपको 256Gb SSD करने हैं लिएस्य को सब्सक्राइब करूँ को इन पिघ्य में आपको होग आप कर देघने को मिल žायगा तो specification मैंने आपको laptop के बता दिया laptop पूरा तगड़ा अगर आपने इस के हो जाना है आप नहीं स्मूथली जा सकते अभी आगे बात करते हैं नमबर टू की बात करो नमबर टू पर यार मैंने रखिया Asus VivaBook Ultra 15 को अगर इस laptop की बात करूं सबसे पहले यह 2020 model है एंड आपको slim and stylish design देखने को मिल जाते हैं इसके color वगारा बहुत भी आरे आते हैं भी अगर आपको slim and stylish design चाहिए आपके लिए यह laptop perfect deal हो सकता है तो इसके main specification की बात कर लेते हैं विटी ग्राफिक कार मिल जाते हो प्रेडी सेस्टिंग की बात कर को विंटू 10 देखने को मिल जाते हैं प्लस आपको MS Office भी मिल जागा 2019 वर्ट जन बैंटरी की बात करूं आपको के बदर में मिल जागा बट यार आपको stylish design में मिल जाता है अगर आपको वह चीज मैटर करती है आप इसके और जा सकते हो प्लस अगर आपने पढ़ते हो पढ़ाते हो कुछ भी करते हो को आप आप नौर्मली इसली कर सब्स आप जो रैम उसको अपग्रेट कर लेना आप आ आपको 40,000 भी नहीं पीए कर सकती है तो 35,000 के बटर में लिनोग वो आईडियापैट्स लेंग 3 आई आपके लिए perfect deal हो सकती है अब भी बात करते हैं लाइक इस सिर इस्पायर 5 की तो डिस्प्ले की बात करूं आपको 14 इंच Full HD Plus डिस्प्ले मिल जा जो कि आई-पैस पैनल इस्प्ले प्रसेसर की बातों को आई 5 10th generation के साथ मिलता है storage की बातों को 8 GB RAM मिल जाते है expandable आप कर सकते हो प्लस आपको 5 12 GB SSD देखने को मिल जाते है ग्राफिक कार की बातों को Nvidia G4 MX350 देखने को मिल जाता है जो कि 2 GB ग्राफिक कार है उप्लेडी सिस्थेम की बातों को विंटो 10 मिल जाते है बैंटरी की बातों को 8 हावर्स का बैंटरी लाइफ परबाइड कर देखने को मिल जाएगा तो में स्पैसिफिकेशन में आपको बत युज करना है, programming करते हैं, coding करते हो, architecture की study कर रहे हो, उसके बाद भी अगर आपने photo editing करनी है, and भी अगर आप engineering student हो, आप सबी के लिए best deal हो सकते हैं, तो यार अभी मैंने आपको top 5 laptop बता दिये, जो पर आपके बिचर्णी में set बढ़ता है, आप उस के वह जा सकते हो, भी अग आप च्यागूर करना जाते हो आपके लिए ब्याच्टी लोगते हो देखना भी चाहिए डीपली देखना भी जाए तब ही मैंने सभी के लिए अगर आपने पाइंग करने वाइब भी कर सकते हो तो अब मिलते हैं यार नाक्स्ट वीडियो में ने वीडियो के साथ कोई नया टॉपिक लिक रहेंगे आपके साथ चीर करेंगे थैंक यू